अलिजनाब M.P. मलिक सर्थ जो हमारे दर्मियान है और आप इन दोनों को सुनकर हमें अपनी लाइफ को किस तरह एक अच्छी दिशा देनी है ये सईस्टा करना है या आने का मकसद हमारा यह है कि हम यहां को सीख कर जाएंगे इसलिए जो जमाल सर्थ ने आपको अभी बताया मैं इसको रिपीट करूँगा कि आप अगर अभी भी हमारे मुबाइल ओन है तो बराय करम आप अपने फोन सालेब कर देए कुछ देर के लिए आप अपने फोन से दूर हो जाईए किसी का फोन उठाने की कोशिश मत किजिए इसलिए कि हो सकता है जिस वक्त आप सोचे के य इसको चेंग कर दें जो आपकी मुझूदा परिस्तिती परेशानिया जिसमें आप जिरेवे हो और आपको कोई रास्ता निकल नहीं रहा है यह सेमिनार बैसल हमारे जिंदगी में आए भी उल्जनों से निकलने के लिए यहां सजाए गया है मक्सद यह है कि हम यहां से बाह के यहां आया है कि यह भी एक इसी ही कंपनी होंगी कि हमको बुलाया गया है पोस्माजब तो बादने आपके सामने होना है कि इस कंपनी में और अगर कंपनियों में का फरके में सी इतना कवंगा कि कोई इस चक्कर में बैठा हुआ है कि शायद यह उनी कंपनियों की तरह है कि आपको बुलाया गया, कुछ समझाया गया, फिर दीमे से आप से 5,000 रुपे मांगे जाएंगे, 10,000 रुपे मांगे जाएंगे, आप से पैसा एक उत्टा किया जाएंगा, तो इसे मार्कित में बहुत सारी कमपनी आई, इन्वेस्मेंट प्लान को लेकर और कर में गई उनके सपने भी लेके चली गई उनके खाब भी लेके चली गई उनके अर्मान भी लेकर चली गई उन्होंने फ्यूटर की जो प्लानियु की थी मुस्तक्बिल में कमपणी को लेकर जो खाब उन्होंने लेके थे अपने लिए अपने घरवालों के लिए अपने बनिया थी जो लोगों से पैसा हेस्ती है इंटर्जेशन मार्गेटिंग कर्पोरेशन की सबसे अच्छी खूबी यह है कि यहां आपको एक रुपिया लगाना नहीं पड़ता यहां पर कोई इंवेस्मेंट प्लान नहीं आपके सामने कि आपको इसमें इतने रुपे देरो ज आपसान तरीके से कुवाज आपको समझा जाएंगा आएंसी के प्लान में और अजर्वारिश प्लान में क्या फर्ख है मैं अक्सर का करता हूं कि वह बहुत बड़ा फर्किये हैं जो मैंने अपने सर से सीखा है वही उसी को रिपीट करूं तो समझ देरी आप बहुत आसान समझ में आजाएगा कि आईंसी का प्लान और इन्वेस्मेंट प्लान में फर्किये है कि इन्वेस्मेंट प्लान यानि लोगों के घर बिकवा कर उन्हें फुटपाट पे ले आना और आईंसी का प्लान यानि लोगों को फुटपाट उठा कर उनको अपने खुद के घर का म आदमी को लगज़ियस कार का माली बनाना इन्वेस्मिन प्लान हसते हुए चेहरों को रोता कर देना और आइंसी का प्लान रोते हुए चेहरों को हसाना इन्वेस्मिन प्लान इन्वेस्मिन प्लान ये के लोगों के पैसे भी खाना उनसे बद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् प्लान एक ऐस्बाम होता है दो रुसresoाई और सिल्म को भरा होता है इसमेंट प्लान अच्छी खासी इंज को खराब कर लेना इसमेंट प्लान अच्छी खासे के लिए विशरos प्रह वेज़ने आजब का फृफुन के यहां किसी के लोग उपर आना शूरूर कर देते हैं, अहरों की नाम पर एक आती है, कि हम सौधे सी अपनाईए देश को आर्थिक आजादे दिलाईए मैं किसी का नाम नहीं दिना चाहूंगा लेकिन हमने यह देखा कि जो देश को आर्थिक आजादे दिलाने के नाम पे मार्कित में आई थी उन्होंने खुद अपनी आर्थिक आजादी हासिल कर ली लेकिन आइउसी प्लान के इंडर ये सुसेस है रियलिटी है आप इसमें देखों किया याँ कोई नारा नहीं होता क्या मां आप्षी का जरी दिनारा चाहते हैं उनके नारे भड़े होते हैं लेकिन आइंशी में ये नारा लगाए पगेर लाखों लोगों को बादाप्ता स्रीडम किया जा रहा है और लोग लाखों कमा रहे हैं पर इस बात नहीं करता हमाये जर्मियान बेठे विश्था आपके सामने मौझूद है इनकी बात बतातू जो हमाय सामने जोक्ता युनूद घर्याली सर्क ये महीने के पांच लाख रुबें कमाते हैं इनोंने अगर आजमें अकेला कमाता आगे निकल जाता इनोंने जिंजिन को भी अपने साथ लिया चपको कमाने वाला बनाए इसलिए नमालूं कितने घर है जो आइंसी से जिनके घर में अच्छा चुला भी जल रहा है अच्छी इंकम भी है और बहुत भी अच्छा प्लान है यहां भी कमाने वालों की कमी नहीं है ऐसा नहीं है कि मैं कैसे लाके में बोल रहा हूं जहां आइंसी से पैसा नहीं आता कई उल्माए कराम है और कई हुफास एकराम है कई अईमाई कराम है जिसको दिल से कर रहे है पर अच्छी इंकम भी ने रहे है बस यही पर मैं अपनी गुष्टगू खत्म करूंगा कि अब हमको उन लोगों को सुनना है आप लोग तयार है सुनने के निए लग ने रहा है पीछे को मैंने लिया है बस इसलिए सुचरा तक कुरसिया भी आइदा है तो सब को सुनने के साथ में मौका मिलेगा वन्ना हमको हगी कदन आज मलिक सर को यूनिक सर को सुनना है और अपनी जिन्दगी में एक चैंजी मिलानी है और चैंजी मुशिवल ताइविया जब आप आप कि मजिस सर के बाद में जब यूनिक सर के पास माइट जाएगा तो इस पर तो कंदिशन ये हो जाएगी कि आज में उसमाद हो जाता है कि हमारी मुश्ट्रियों का हल यहां से निकलेगा लाइट में चल रही है जो परेशानिया है और जो घरेलों इस्तिती हमारी चल र गाइड लाइन मिलेगी एक गाइड लाइन यहां से मिलेगी और वो भी बिल्कुल फिरी मिलेगी इसलिए अब मैं नमाल सर को माइक दूंगा ठीके असलाम अलेकुम बुलाइब और दोस्तों किसी लेगी सर की स्पीच गो घुवभर्ण और ना तो यार ऐसा रगा कि आपने अगबर विःवल की कहानी सुने तारिया तो बजा और जबर्दस को एकसर अपको करते रहे ना यार अगरना इसे सर बताते हैं कि तारी बजाने का सबसे जबरदस फायदा यह होता है कि अगर कोई जोंका भी ले रहा होता है तो वो बिचम की उठ जाता है कि बैं क्या हुआ तो इसी दमदाल तारी आप की होनी चाहिए ओके परफेक्ट सब रेडियो गुड़ाइंसी अरे बता दिया आपने के नाचता नहीं कियो गुड़ाइंसी पीछे वारे तो बिल्कुल लगी नहीं रहा है कि मैं तिल में बैठें आप लोगी बोल दो बोलो गुड़ाइंसी बैठ जाएगा कि हाँ ये इसी कंपणी है मैं में बेठेगा आपके फैर मैं आपके बीच में और मलीक सर के बीच में ज्यादा हाइल नहीं होना चाहता बस मैं अब सर को इन्वाइट करने से परदे कुछ वर्ट्स कहूँगा कि इदे को गोप रहना तो बोपने दो उदर किसो समझने आया हों कुछ ह्यांस से लेकर जाने आया हों को अपने मैंड को यही इसी अ अपने कान को भी इन सी हो और किसी नियाद ना के आ हो कि इनको खड़ाती है रहा है आप समझ रहे हैं क्या कह रहा हूं लोग डिमाइन करते कि सर खड़े हो तो आप लोग तो कुछ नसीब हो और यूनुच सर ने साथ में मर्शाल ला मलीक सर को भी आप लाया है और आप यकीन जानो कि जितनी देर सर के हाथ में माईक रहेगा न उतन सुनो और खुदी खैसला करो कि सुर्च से वाकई कोई सर आया थे मलीक सर इनके लिए जबर्दस तालिया हो जाए मैं इन्हें इन्माइट करें